वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद bell-icon को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में हमने देखा कि जो दूसरी लीला मूर्छित हो चुकी थी वो पहले लीला के पति का जहाँ पे शव था वहाँ पर जा पहुंची थी। तो उस पर पहली लीला सरस्वती को कहती है, हे देवी, मुझे बताए कि वह पहले से वहां कैसे पहुंच चुकी है और उससे वहां के लोग क्या-क्या कह रहे हैं। सरस्वती ने उत्तर दिया, जिस प्रकार आप दोनों राजा के लिए प्रिय वस्तु थे, उसी प्रकार स्वयं राजा और मैं भी स्वप्निल पदार्थ है। जो यह जानता है वे उन्हें पदार्थ के रूप में नहीं देखता। असीम चेतना में हम एक दूसरे को कल्पना में उत्पन्न कर लेते हैं। वह दूसरी सुंदरी लीला निश्चय ही तुम हो। उसने मेरी आराधना की और प्रार्थना की कि मैं कभी विधवा न हूं। अतः राजा दम तोड़ता उसके पहले ही उसने महल छोड़ दिया। प्यारी लीला, तुम सभी ब्रह्मांडीय चेतना की विशिष्ट इकाइयां हो, परंतु मैं ब्रह्मांडीय चेतना हूं और यह सब कुछ घटने देती हूं। तो सरस्वती वही कह रही है कि उसकी इच्छा थी दूसरे लीला की कि वह विधवा ना हो, तो उसके इच्छा के मुताबिक वह पहले ही अपना शरीर छोड़कर उस लोक में चली गई जहां पर उसका पति रह रहा था। वशिष्ठ ने कहा, हे राम, जिस दूसरी लीला ने सरस्वती से वर प्राप्त किया था वह आकाश में पहुंची और वहां उसकी भेंट उसकी अपनी लड़की से हुई। लड़की ने लीला को अपना परिचय दिया और लीला ने उससे कहा कि मुझे मेरे पति से मिला दो। फिर वह लड़की अपने मां के साथ उड़कर वहां जहां पहुंची इस ब्रह्मांड को पार करते समय लीला ने इस ब्रह्मांड को घेर रखने वाले सागरों तथा अन्य तत्वों को पार किया और असीम चेतना में प्रविष्ट हुई। असीम चेतना में ऐसे अगणित ब्रह्मांड है जो एक दूसरे के अस्तित्व से अनभिज्ञ है। लीला उसमें से एक में प्रविष्ट हुई। उसी में उसके पति का शव फूलों से ढका हुआ पड़ा था। उसने सोचा, सरस्वती की कृपा से मैं सशरीर यहां पहुंची हूं, मैं अत्यंत सौभाग्यशाली हूं। वह राजा के शरीर को पंखे से हवा करने लगी। असीम चेतना में ऐसे अगणित ब्रह्मांड है जो एक दूसरे के अस्तित्व से अनभिज्ञ है। अगर हम ऐसे भी सोचें कि मेरे मन के भीतर एक संसार है, एक ब्रह्मांड है, एक क्यों अनेक हो सकते हैं। वैसे ही आपके भीतर भी, मन के भीतर एक संसार आपने रचा हुआ है, एक ब्रह्मांड की रचना की हुई है। तो सिर्फ एक सोच के देखो कि आज जो लोग हम यहाँ पे बैठे हैं, चर्चा कर रहे हैं, इनके भीतर भी कितने संसार इस पल में है। और नहीं लगता वह संसार, वह ब्रह्मांड एक दूसरे से बिल्कुल अनभिज्ञ है। यहाँ पे हमें पता चलता है हमारी मन की क्षमता का। मन ही है वो इन सारे संसारों की रचना कर रहा है और उसी में या तो सुख को अनुभव कर रहा है या तो दुख को अनुभव कर रहा है। सरस्वती ने पहले वाली लीला से कहा, राजा राजमहल के सभी परिजन आदि सभी असीम चेतना है। इन सभी का अधस्तर भी असीम चेतना का ही परिवर्तन है। फिर इस अनोखी सृष्टि के क्रम के संबंध में पहले से दृढ़ धारणा चली आ रही है, इसलिए लोग एक दूसरे को पहचानते हैं। वह अपने भौतिक शरीर से किसी नए लोक में नहीं जा सकते, क्योंकि प्रकाश और अंधकार एक साथ नहीं रह सकते। जब अपने सूक्ष्म शरीर की जानकारी हो जाती है तो फिर भौतिक शरीर मिथ्या प्रतीत होने लगता है।
मैंने उसे जो वरदान दिया था यह उसका परिणाम है। वरदान प्राप्त करने वाला सोचता है, वर देने वाले ने मुझे जो वर दिया है अब मैं वह हूं। इसलिए वह सोचती है कि मैं अपने भौतिक शरीर से ही अपने पति के आवास पर पहुंची हूं। सिर्फ जिसे ज्ञान हो जाता है वही सूक्ष्म जगतों में प्रवेश पाता है। हे लीला, कोई और प्रवेश नहीं पाता। इस लीला को वह ज्ञान प्राप्त नहीं है, इसलिए इसने कल्पना भर कर ली है कि मैं उस नगर में पहुंची हूं जिसमें मेरा पति रहता था। फिर से एक बार, बार बार वही हमें बताया जा रहा है, हमारा संकल्प, हमारी दृढ़ धारणा की वजह से ही जो कुछ भी हो रहा है जीवन में उसे हम अनुभव कर रहे हैं। ज्ञानी लीला ने कहा, कृपया मुझे बतलाए कि विभिन्न पदार्थ अलग अलग विशिष्ट गुण कैसे प्राप्त कर लेते हैं। जैसे अग्नि में ताप होता है, बर्फ में शीतलता होती है और पृथ्वी में घनता होती है। जो भी तत्व के मूल स्वभाव गुण है वह ज्ञानी लीला जानना चाहती है, वो उन्हें प्राप्त कैसे होते हैं। इसके ऊपर सरस्वती क्या उत्तर देती है, इसे देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।